यार डाढी इश्क आतिश।
लो मियां। शफाक, ये बेटा जरा दे दीजिए।
इश्क जलावे इश्क बुझावे हामियां, इश्क जलावे इश्क बुझावे, इश्क ही सारा भेद रचावे, इश्क ही सारा भेद रचावे, इश्क ही आप खुदा, इश्क ही आप खुदा।
It's beautiful.
खुदाई खुदाई वे, खुदाई खुदाई वे। यार डाढी इश्क आतिश, यार डाढी इश्क आतिश।
मुबारक हो।
लाई
आपको मुबारक हो, सबको मुबारक हो।
वे, लाई लाई वे।
ज़ैन अली का कमरा एक दफ़ा फिर से चेक कर लीजिएगा और अच्छे से बंद कर देना दरवाज़ा, ठीक है? जी। जाइए।
शफा बेटा, नूरजहां कहाँ है? अपने कमरे में?
और कहाँ हो सकती है अम्मी?
कुछ देर के लिए उनको मना के ले आओ, उनसे कहो सारे रिश्तेदार पूछ रहे हैं उनका। जो बात घर की वो घर में रहना चाहिए, वरना बाहर निकल जाएगी।
छोटे अब्बू, मैं उन्हें कैसे मना सकती हूँ?
उनसे कहो थोड़ी देर के लिए आ जाए, चाहे दुनिया दिखावे के लिए आ जाए।
मैं कोशिश करती हूँ।
कोशिश करो, जाओ।
मैं जानती हूँ अम्मी आप नाराज़ हैं मुझसे, लेकिन अम्मी आप इस बात को समझती क्यों नहीं हैं? ज़ैन अली के साथ ज़बरदस्ती नहीं की जा सकती, वो कभी मुझे कबूल नहीं करते।
कर लेता वो तुम्हें कबूल, अब नहीं तो कुछ देर बाद सही, मगर धीरे धीरे वो तुम्हें कबूल कर लेता। पर तुम मेरी बात क्यों समझने लगी?
यही तो मसला है अम्मी आपका, जैसा आप समझती हैं, जैसा सोचती हैं, वैसा नहीं हो सकता।
क्या मतलब है तुम्हारा?
नहीं, मोहब्बत सिर्फ पाने का नाम नहीं है, कुर्बानी भी तो मांगती है ना मोहब्बत। और जब आपकी मोहब्बत खुद चलकर आपके पास आए, कुछ मांगे, तो कैसे इनकार कर सकते हैं आप? ये बात समझते क्यों नहीं आप? छोड़ें इन बातों को, चले मेरे साथ।
मुझे समझाने की कोशिश मत करो। मैंने क्या नहीं किया इस खानदान के लिए, खिदमतें की हैं, मगर मुझे कुछ नहीं मिला। इनकी खुदगर्जी, धोखा, झूठ। तुम याद रखो, इनके लिए तुम कुछ भी कर लो, चाहे कुछ भी कर लो, ये बेफैज लोग किसी के नहीं हैं।
चले अम्मी, छोटे अब्बू कई बार आपके बारे में पूछ चुके, नीचे चले।
मुझे नहीं जाना, रहने दो।
ज़ैन, नूरजहाँ मामी कहाँ है? नज़र नहीं आ रही।
वो शायद अभी तक खफा है। तुम फिक्र नहीं करो, मान जाएंगे।
क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम उनके पास चले जाएं उन्हें मनाने? कम ऑन ज़ैन, उनकी जगह कोई और होता तो वो भी इतना ही अपसेट होता। प्लीज़ हमें जाना चाहिए उनके पास।
ठीक है, चलो। बड़ी अम्मी आपकी बहू आई है, मिलेंगी नहीं? दुआ नहीं देंगी?
ये मेरी बहू नहीं है।
नूरजहाँ मामी, मैं जानती हूँ हमने आपका बहुत दिल दुखाया है, पर छोटे जब गलती करते हैं और माफ़ी मांगते हैं तो बड़े भी उनको माफ़ कर देते हैं ना। प्लीज़ आप भी हमें माफ़ कर दें। आपकी नाराज़गी के साथ और दुआओं के बगैर मैं और ज़ैन अपनी नई ज़िंदगी नहीं शुरू कर पाएंगे। प्लीज़।
बड़ी अम्मी प्लीज मान जाए।
हाँ जी अम्मी।
जाओ तुम लोग यहाँ से,
बड़ी अम्मी अगर मेरी जगह आपका सगा बेटा होता तब भी आप यही करती?
खुश रहो, सुखी रहो।
और Naulakha भी तो आपको अपने हाथों से देना इनको।
तो कहिए जनाब, जो कहा था वो करके दिखाया ना।
ज़ैन, कोई अपनी दुल्हन का हाथ पकड़ के ये कहता है क्या?
मेरी मर्जी, आज तो मेरी ही मर्जी चलेगी।
हम्म, पता था मुझे, एक ना एक दिन आपके अंदर का लैंडलॉर्ड जरूर जागेगा।
मत देखो मुझे ऐसे, सब बातें भूली जा रही हूँ। क्या क्या नहीं सोचा था मैंने, कितने डायलॉग्स याद किए थे कि तुमसे लड़ूंगा, झगड़ूंगा और परेशान करूंगा तुम्हें, जितना तुमने मुझे इतने दिन सताया उसी तरह।
अच्छा प्लीज अब पुरानी बातें भूल जाते। हम्म
कैसे भूल जाऊं? हर बात का बदला होगा।
हम्म
तुम खुश तो हो ना?
बहुत खुश, पर उससे ज्यादा मुतमईन। पता है ज़ैन, मैं सोच रही।
मैं जानता हूं तुमने एक से एक मनफी बातें सोच रखी होंगी। मेरी लव स्टोरी में तो मेरी हीरोइन विलन का किरदार भी निभा रही थी।
अच्छा, और जनाब आप तो बहुत ही मिस्कीन और मज़लूम हैं, है ना?
अच्छा, अब सब गिले शिकवे खत्म, मुझे तुम्हें कुछ देना है।
हम्म Really?
Are you ready?
Ready? It's beautiful. खुद चूज किया, बहुत खूबसूरत है। अब पहना भी दें।
अब ये भी मैं ही करूं?
हम्म बहुत खूबसूरत है। क्या हुआ, क्या सोच रहे?
तुम इतनी ही खूबसूरत हो या मुझे लगती हो सिर्फ? एक वादा करोगी मुझसे?
कैसा वादा?
चाहे कुछ भी हो जाए तुम मेरी ही रहोगी।
I love you Zain.
I love you too.
इश्क जलावे इश्क बुझावे हामियां, इश्क जलावे इश्क बुझावे, इश्क ही सारा भेद रचावे, इश्क ही सारा भेद रचावे, इश्क ही आप खुदा, इश्क ही आप खुदा। खुदाई खुदाई वे, खुदाई खुदाई।
ये आपने शादी की तैयारियों में शिरकत करके और बच्चों को माफ़ करके बेहद ज़र्फ का सबूत दिया है नूरजहां।
जब सब कुछ ख़त्म हो गया तो मेरे पास ज़र्फ दिखाने के सिवाय चारा ही क्या था।
मैं आपसे एक बार फिर माफ़ी मांगता हूँ।
मैं तुम्हें माफ़ कर चुकी हूँ अकबर अली।
कभी कभी हमें अपने बच्चों की खुशी की खातिर अपनी ख्वाहिशात का गला घोटना पड़ता है।
ठीक कहते हो तुम।
और फिर हम बड़े हैं, हमें अपने बच्चों की खुशियों का ख्याल तो करना होता है ना।
जैसे कि तुमने सिर्फ अपने बेटे की खुशी का ख्याल रखा है।
अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं कम है, शादी खैर खैरियत से निमट गई।
जी मम्मी, आपको कितनी टेंशन थी ना कि सब अच्छे से हो जाए। कितनी बड़ी जिम्मेदारी है।
उफ,
अल्लाह ने आपको आपकी जिम्मेदारी से सुबकदोश कर दिया।
सही कह रही।
मैं तो तहरीम को बहुत मिस कर रहा हूँ। उसके जाने से ऐसा लग रहा है जैसे रौनक सी चली गई घर की।
ओह, हम सब उसे बहुत मिस कर रहे हैं। मेरी नन से ज्यादा वो मेरी अच्छी दोस्त है। मम्मी, चौथी का क्या प्लान है?
जैन कह रहा था एक दो दिन में आएगा, आएगा तो उसे भी रोक लेंगे और तहरीम को भी।
ये भी ठीक है। आ, मम्मी, मैं सोच रही थी कुछ दिन हवेली हो आऊं। शादी में तो कभी इधर कभी उधर, तसल्ली से रह नहीं पाई मैं।
ठीक है, चौथी की रस्म हो जाए तो चली जाना।
ठीक है, मैं किचन में देख लूं दोपहर में क्या बनना है।
ये देख रहे हो अपनी बेगम, अभी तहरीम रुखसत होके गई है, मैं के जाने की बात छेड़ दी, मेरा घर तो बिल्कुल सूना हो जाएगा।
कुछ ही दिन की तो बात है, वापस आ जाएगी।
हाँ तो जाएगी, लेकिन चलो खैर, मेरी तो बस अब ये दुआ है कि तुम्हारी फैमिली कंप्लीट हो, मेरे घर में भी कुछ चहल पहल हो, रौनक हो।
आप दुआ करें बस।
मेरी तो हर लम्हे यही दुआ है।
बड़ी अम्मी कहीं भी चला जाऊं, आपके हाथ का जायका नहीं भूलता। मटन कढ़ाई क्या लाजवाब बनाती हैं आप।
इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि नूर जहां के हाथ का जायका कमाल होता है।
शफक के हाथ में भी आपके हाथ का जायका आया है। मुझे तो पता ही नहीं चलता कब शफक ने बनाया और कब आपने।
जाहिर है मेरी बेटी है तो जायका तो होगा।
शफक, तुम क्यों इतनी खामोश हो, कुछ बोलो ना।
बस थक गई है, पूरा इंतजाम इसने संभाल रखा था इस घर का। अब तुम आ गई हो ना तो सारी जिम्मेदारियां तुम संभालोगी।
बेटा अब तुम आराम करो, तुम्हें कुछ और काम करने की जरूरत नहीं है।
जी छोटे अब्बू।
अच्छा ये बताओ, चौथी पे कब जा रहे हो तुम लोग?
कल जाएंगे बड़ी अम्मी, लंच वहीं करेंगे।
तुम भी चलो ना शफक हमारे साथ।
नहीं तहरीम, मैं थक गई हूँ बहुत, आराम करूँगी। मुझे लगता है बुखार है शायद।
ओह
कोई बात नहीं बेटा, अब तुम आराम करो, ये आना जाना तो लगा रहेगा, फिर चली जाना। क्यों भाई साहब?
हाँ क्यों नहीं।
वाह दुल्हे मियाँ, बड़ी मुस्कुराहटें बिखेरी जा रही है। कुछ अरसा गुजर जाने दो, शादी को आटे दाल का भाव पता लग जाएगा।
वाह वाह, तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे मैंने तुम्हें बड़ी तकलीफें दी हुई हैं।
ऐसी वैसी।
रूहेल, अब तो बेटा अपनी खैर मनाओ।
ये पहले कौन सी खैर है यार।
बस कर दो भाई, कहीं वाकई ना पिट जाओ तुम।
अच्छा ना, बस करो, बंद करो मेरी बहू को तंग करना।
वाह, अपने बेटे को छोड़ के अपनी बहू की साइड ले रही है।
अब मजा आया तुम्हें? खैर जैन, तुम बताओ हनीमून के क्या प्लान्स हैं?
Singapore, Thailand, Malaysia, Hong Kong.
अच्छा अच्छा, बस बस बस, इतने सारे प्लान्स बना रखे हैं तुमने।
वैसे यहाँ हम नहीं जा रहे।
हाँ तो फिर कहाँ जा रहे हो?
यार सरप्राइज दिया जाता है, बताया थोड़ी जाता है।
अच्छा, तहरीम को तो पता होगा।
नहीं, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पता, I swear.
ओ खैर, तुम्हारे भाई ने भी कहा था कि मुझे बाहर लेके जाएगा, लेके कहाँ गया? Northern areas. अब तुम ख्याल रखना, जैन भी तुम्हारे साथ यही ना कर दे।
कुर्रतुलैन, कहा तो है उसने तुम्हें लेके जाएगा, ऐसे तो नहीं कहते।
बेटी
मजाक कर रही थी मम्मी। पैटीज खाओ।
आ, मैं कुछ लेता हूँ, भूख लग रही है। Thank you.
उफ तहरीम, मैं तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ। लगता कोई पहाड़ जैसा बोझ सर से उतरा है मेरे।
अम्मा कम ऑन, आप ऐसे कह रही हैं जैसे पता नहीं कौन से तूफान आए हुए थे मेरी शादी में।
आ तो सकते थे ना, मैं लोगों की रग रग से वाकिफ हूँ।
चलें, वैसे नूरजहां मामी ने बहुत ख्याल रखा हमारा, बहुत प्यार करती हैं वो ज़ैन से।
चॉइस नहीं है नूरजहां के पास कोई और। कितनी जिंदगी हो गई बेचारी को दिखावा करते करते।
चलें, जो भी है, दिखावा या व्हाटएवर, लेकिन प्यार तो बहुत करती हैं। और आप भी अपना दिल साफ कर लें अब उनसे।
अच्छा सुनो, Naulakha पहनाया किसी ने तुम्हें?
हम्म ये की ना आपने बात मैं यही सोच रही थी आप Naulakhe के बारे में क्यों नहीं पूछ रही।
ना?
इनफैक्ट मुझे तो ऐसा लग रहा था कि Naulakhe के बारे में आप मेरे हाल से ज्यादा पहले पूछेंगी।
उड़ा लो मजाक, मिल जो गया Naulakha है ना।
मजाक नहीं उड़ा रही, बहुत प्यार से दिया उन्होंने खुद। इनफैक्ट ज़ैन ने तो हमारी पिक्चर भी ली है, दिखाऊंगी आपको।
बात सुनो, साथ लाई?
हम्म हाँ, डब्बे में रख लिया था मैंने।
ये बहुत अच्छा किया तुमने, ये तो कमाल का काम कर दिया तुमने। अच्छा सुनो, अब अपना बाकी जेवर Naulakhe समेत मेरे पास रखवा दो आराम से।
हम्म
हवेली में छोड़ना खतरे से खाली नहीं है बिल्कुल भी।
ओके अम्मा, ऐसा लगता है पिछले जन्म में आप डिटेक्टिव थी, zero zero seven type.
तो तुम्हें बात समझाओ, तुम मेरा मजाक उड़ाती रहती हो।
Because I love you, that is why.
ये तो पहन लो।
अम्मा सोते वक्त you know.
चलो ठीक है, ओके।
मुमताज, अरे भाई खैर तो है।
क्या हो गया सज्जाद आपको? हद हो गई, दरवाजा इस तरह से कोई खटखटाते?
भाई वो मैं परेशान हो गया था, तुम इतनी देर से अंदर बंद थी।
परेशानी वाली कौन सी बात, बच्ची थोड़ी हूँ जो अंदर बैठ के कुंडी लगा लूंगी। हद कर दिया आपने, और हर वक्त आपकी नजरों के सामने तो नहीं बैठ सकती ना मैं।
भाई वो तो ठीक है, लेकिन मैंने कब ये कहा है?
सारा मूड खराब कर दिया। लेकिन पता क्या, इतनी खूबसूरत लग रही थी मैं Naulakha पहन के, मैं आपको क्या बताऊं। खैर अब तो मेरे पास ही है, जब दिल चाहेगा निकाल के पहन लूंगी।
हेलो, सोई नहीं अभी तक?
हाँ, नींद नहीं आ रही थी। तुम क्यों जाग रही हो?
एक सीरीज स्टार्ट की है, वो देख रही थी।
तो इसका मतलब है कि तुम्हें भी नींद नहीं आ रही थी।
हम्म, लेकिन मैं तुम्हारी तरह इंसोम्नियाक नहीं हूँ।
मैडम, जितनी टेंशन तुमने मुझे दी है ना, इसीलिए मुझे नींद नहीं आती।
अच्छा, और तुमने ये बताने के लिए आधी रात को कॉल किया है? हाँ,
नहीं, ये बताने के लिए कि I am missing you. वैसे मुझसे अच्छी तो ये सीरीज ही है, कम से कम तुम उसे गौर से तो देख रही हो।
अच्छा, व्हाटएवर। घर में कैसे हैं सब?
ठीक है, सब सो रहे हैं सिवाय मेरे।
अच्छा प्लीज़ अब ये चीप फिल्मी हीरोज़ की तरह लाइनें ना मारो।
शौहर अगर अपनी नई नवेली दुल्हन को याद करे तो वो चीप कैसे हो गया?
हम्म, वैसे ठीक कहा है किसी ने
क्या कहा है मेरे बारे में?
कि बंदा ढीठ हो तो फिर ढीठ ही हो।
अगर बंदी जालिम हो तो फिर इतनी ही जालिम हो। यार बीवी, तुम इतनी अनरोमांटिक क्यों हो?
क्योंकि मियाँ मैं बहुत प्रैक्टिकल हूँ।
क्या तुम वाकई मुझे याद नहीं कर रही थी?
क्या याद करोगे, चलो बता देती हूँ। जिस कमरे में, जिस घर में अपनी सारी उम्र गुजारी है ना, वो कुछ अपना अपना ही नहीं लग रहा। Can you believe it?
बेगम, ये कहकर आपने मेरा दिल जीत लिया। कहिए क्या चाहिए आपको?
Red roses तीन दर्जन। <laughs>
अरे मम्मी आप क्या कर रही हैं, मुझे बता दिया होता मैं कर देती।
अरे बेटे, ऐसी आज मेरा भी दिल चाह रहा था, और तुम क्यों नीचे आ गई? जाके आराम करो।
सारा दिन तो आराम करती हूँ, आराम कर करके भी थक गई हूँ अब मैं।
मेरी बहू ना दुनिया से निराली, और औरतें कोई हो तो आराम ही करती ना लेटी हुई।
मेरी सास लाखों में एक है। तहरीम कहाँ है, उठी नहीं अभी तक?
सॉरी, मैं गई थी उठाने उसे कमरे में, लेकिन इतनी गहरी नींद में थी वो। चलो मैंने कहा सोती रहे, तुम आओ।
रात देर तक बैठे होंगे ना आप लोग?
हाँ, बात तो बहुत की, दोनों थोड़ी देर ही बैठे फिर उठ के चले गए। तुम्हें कैसे पता लगा?
मम्मी यकीनी सी बात है, शादी के बाद पहली बार आई है मैं के, बहुत सारी बातें होंगी आपसे शेयर करने के लिए।
जाग रही थी तुम?
नहीं नहीं, अंदाजा लगाया है।
तो आ जाती, इतनी बैठ के हमने बातें की। <laughs>
बहुत दिल चाह रहा था मेरा, लेकिन तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, चक्कर आ रहे थे, कमजोरी सी हो रही थी।
अरे रोहिल से कहूँ तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाए?
नहीं मम्मी, पंद्रह दिन बाद है तो मेरा डॉक्टर से अपॉइंटमेंट।
चल ठीक।
खैर मुझे छोड़े, माशाल्लाह तहरीम बहुत खुश लग रही है, उसकी बताएं।
मैंने उससे बहुत सी बातें पूछी और उसने भी मुझे बिल्कुल सेटिस्फाई किया, वरना मुझे तो धड़का ही लगा हुआ था।
Naulakha किधर है मम्मी?
Naulakha मेरे पास?
नूरजहां चाची को मालूम है?
ऐसी कौन सी बात उनको बताने वाली? और वैसे भी नूरजहां बेगम का तो अब उससे कोई ताल्लुक भी नहीं है, तहरीम का है वो।
हम्म, मेरे ख्याल से आप तहरीम को ज़रा समझा दीजिए। नूरजहां चाची और शफक से ज़रा मोहतात रहे, वो वो दोनों बहुत तेज़ हैं, और तहरीम तो दिलो जान से फिदा है शफक पर। नूरजहां चाची खामोश नहीं बैठेंगी, उसके खिलाफ ज़रूर कोई ना कोई जाल बुनेंगी।
जानती हूँ अच्छी तरीके से दोनों माँ बेटियों को। बस मेरी तो अब ये दुआ है कि अल्लाह मेरी बच्ची को हर बुरी नज़र से बचाए, वरना दुश्मन तो बहुत है इर्द गिर्द।
ज़ैन अली आएंगे ना तहरीम को लेने?
हम्म, इंशाअल्लाह ज़ैन ही आएगा।
तुम मेरी बात को बिल्कुल गलत ना समझना नूरजहां बेगम, तुम वाकई बड़ी हौसले वाली हो, मैं तुम्हारे हौसले की दाद देता हूं।
मैं तो कुछ भी नहीं समझ रही भाई साहब, ना सही ना गलत।
नहीं, बड़ा ज़र्फ है तुम्हारा, किसी गैर की औलाद को पाल पोस के जवान कर दिया और उस औलाद ने इतनी भी मुरव्वत नहीं दिखाई कि तुम्हारी सगी बेटी का ख्याल रख सके, और तुमने तुमने वो Naulakha उस लड़की के हवाले कर दिया जो तुम्हारी बेटी की जिंदगी की तबाही का बाइस बनी है।
वाकई नूरजहां, मैं तुम्हें गलत ही समझता रहा सारी जिंदगी।
बस भाई साहब, मैंने तो सारी ज़िंदगी कुर्बानी ही दी इस घर के लिए। एक और सही, क्या हुआ अगर सिला नहीं मिला तो?
बस नूरजहां बेगम, यही बात मुझे बहुत दुख देती है। इस घर का बड़ा होने के नाते तुम्हारे साथ इंसाफ नहीं कर सका, और इस बच्ची के लिए मुझे बड़ा दुख है, बड़ा पछतावा है। वैसे तुम तहरीम को लेने जाओगी?
जी हाँ भाई साहब, जाना पड़ेगा।
नहीं, तुम्हें नहीं जाना चाहिए।
नहीं भाई साहब, मुझे जाना ही चाहिए। ज़ैन मुझे अपनी माँ की तरह समझता है।
ठीक है, मर्जी है तुम्हारी। वैसे अब मैं तुम्हारे साथ कोई ज्यादती नहीं होने दूंगा।
बड़े अब्बू को क्या हो गया आज?
यही समझने की कोशिश कर रही हूँ मैं।
पहले तो कभी ऐसे बात नहीं की।
हाँ बस अब तुम भी उनसे ज़्यादा बात मत करना। मुझे तुम्हारे बड़े अब्बू पर रत्ती भर भरोसा नहीं है,
आपका तो इरादा नहीं था शहर जाने का।
लेकिन अब जाऊंगी।
अम्मा, I really don't understand, आप ये कैसी बातें कर रही हैं?
बस कर दो तहरीम, ज्यादा जज्बाती होने की जरूरत नहीं। काम की बात है ना, समझा रही हूँ, समझ लो।
ये कौन सी काम की बातें हैं? ये सास बहू नंद भावज के टिपिकल ड्रामों से कब बाहर निकलेंगी आप? और नूरजहां मामी बिल्कुल ऐसी नहीं है जैसे आप उन्हें पोर्ट्रे करती हैं।
अच्छा, खुदा ना खास्ता जब नूर जहां बीबी के हाथों कोई दुख पहुंचेगा ना तुम्हें, फिर पूछूंगी मैं तुमसे। बेटे, इसीलिए मैं तुम्हें समझा रही हूँ कि हवेली जाना, जरा फूंक फूंक के कदम रखना, वहां पे किसी पे भी अंधा एतमाद ना करना, जहर के मुतरादिफ है।
अस्सलाम वालेकुम।
<laughs> वालेकुम अस्सलाम।
आप लोगों के लिए बाहर सरप्राइज है, आए मेरे साथ।
सरप्राइज?
हाँ हाँ प्लीज आए।
यकीन करो इतनी खुशी हो रही है आप सबके आने की मुझे।
जी बिल्कुल।
आपा खून के रिश्ते इतनी आसानी से खत्म तो नहीं होते ना।
हम्म, चाहे खूनी रिश्तों में कैसी ही जहरीली तासीर आ जाए, मगर खैर किसी ना किसी को तो बड़ेपन का मुजाहरा करना ही पड़ता है।
<laughs> खुदा जाने कौन छोटी जहनीत के लोग होते हैं जो जहर घोलने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसे नहीं। <laughs>
तहरीम बेटे, तुमने बताया नहीं अपनी अम्मा को हमने तुम्हें कितने प्यार से रखा हुआ है अपने घर में?
जी आ, बड़ी अम्मी तो बहुत ख्याल रखती हैं हमारा।
भाई ये तो करना ही पड़ता है, क्योंकि इतने बड़े ख़ानदान को जोड़े रखना भी कोई आसान बात नहीं, हर किसी के बस में नहीं होता ये।
यार ज़ैन, तुमने सरप्राइज नहीं दिया?
हाँ, सरप्राइज ये है कि नेक्स्ट मंडे मैं और तहरीम टर्की जा रहे हैं।
टर्की? रोहेल को मालूम था इस प्लान का, इसने मुझे तो नहीं बताया।
चलो कोई बात नहीं, बस दुआ ये करो कि अल्लाह हासिदों से बचाए हैं।
और किसी को अगर कुछ मंगवाना है तो अभी बता दे, वहां पे मुझे ना बताए प्लीज।
चाय
जी ला रही हूँ।
देखा था नूरजहां को आपने?
अभी अरसे से नूरजहां को देखते आ रहे हैं, कौन सी कोई नई बात हो गई?
किस कदर की जली भुनी बातें कर रही थी, बड़ी मुश्किल से जब्त किया मैंने।
हम्म,
एक बात समझ नहीं आ रही मुझे,
सिर्फ एक बात?
किस दिल से तहरीम को लेने आई थी? इसके पीछे भी कोई ना कोई चाल होगी जरूर। सोचा होगा कि सबके सामने अच्छी बन जाऊं, अल्लाह मुनाफिकों से भी बचाए। किस कदर गिरेंगी ये खातून Naulakha के लिए।
क्यों भाई, पैकिंग वगैरह कर ली तुम दोनों ने?
जी बस ऑलमोस्ट हो गई है, आए बैठे ना।
नहीं बेटा, मैं खाली खुदा हाफिज कहने आया था तुमसे।
अब आप एयरपोर्ट नहीं चलेंगे छोड़ने?
नहीं बेटा, दिन की बात होती तो मैं शहर जरूर जाता, यहाँ से शहर जाना और वापस आना रात में मुमकिन नहीं है। सुबह कचहरी वगैरह जाना होता है, थक जाऊंगा।
हम्म, फिर तो ठीक कह रहे हैं, आपको रेस्ट करना चाहिए।
अच्छा जो सुनो, तुमने अपने ज़ेवरात वगैरह रख दिए?
जी छोटे अबू, मैं वहाँ ले जाके क्या करूँगी?
Naulakha भी रख दिया?
जी वो भी रख दिया है।
यार ॾाढी इश्क आतिश।